Good evening everyone and welcome to SSC Adda. SSC Adda में आप सभी का स्वागत है and this is your science mentor Amit Singh in front of you. ठीक शाम के नौ बज के आठ मिनट, आज आठ मिनट लेट हूँ पर कोई नहीं, वापस से प्रारंभ करते हैं अपने सवालों की दौर पे, जहां हम आज all India Adda test series number two की तरफ बढ़ रहे हैं। कल के हमने Adda test series number one में कुल तीस सवाल देखे थे जो केमिस्ट्री के ऊपर था और काफ़ी अच्छे सवाल थे और काफ़ी वो वाले सवाल थे जो हमें पेपर में अक्सर दिखा करते हैं। आज कुछ वैसे ही सवाल हम मिक्स्ड प्रैक्टिस करने वाले हैं। कुछ 25 सवाल हमारे सामने होंगे और आप सभी को कोशिश ये करना है कि समय भले ही 15 के जगह 30 सेकंड लगे, लेकिन उसे सटीक से जवाब दें। मैं आज के इन 25 सवालों में इन सवालों का सही जवाब क्या और क्यों होगा ये भी आपको बताऊंगा और कोशिश यही रहेगी कि रोजाना सेशन में, रात के 9 बजे वाले सेशन में, हमारी जो ये group d की सेशन चलती है एनटीपीसी rrb में, उसमें हर एक सही जवाब का प्रॉपर व्याख्यान भी हो, यानी उसका प्रॉपर एक्सप्लेनेशन भी हो। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज के इस सेशन को। और जैसे कि आप जानते हैं कि Adda is the selection factory of the new India, जहां आप सभी को सिलेक्शन की राह पर बढ़ने के लिए अड्डा हमेशा प्रेरित करता रहा है और आगे भी प्रेरित करता रहेगा। तो इस बार 2021 में आप मौका ना हारें, आप इस बार इस मौके का लाभ उठा के कुछ कर दिखाइए और सिलेक्शन घर लेके जाइए। इसके लिए फ्लैट 77% डिस्काउंट आपको दिया जा रहा है और एक्स्ट्रा डिस्काउंट के लिए आप कूपन कोड वाई डबल टू थ्री का इस्तेमाल करिए। इसके लिए आप विजिट करिए हमारे ऑफिशियल वेबसाइट www.adda247.com या फिर हमारे गूगल प्ले स्टोर से आप Adda247 ऐप को भी डाउनलोड कर सकते हैं। आइए बढ़ते हैं अपने सेशन की तरफ और पहला सवाल हमारे स्क्रीन पे ये रहा। Cotton fibres are made up of cellulose, starch, proteins और फैट्स। कपास के रेशे किससे बने हुए होते हैं? कपास के रेशे किससे बने हुए होते हैं? ए, बी, सी या डी। आपका समय शुरू होता है अब, पंद्रह second. Very good evening Rajkumar, Kajal, Umang, Bhavna Budhala, good evening Pistol Pandit, Anupriya, Sarbeshwar Mudoli, Sunita Panwar, welcome and welcome to this session. जल्दी से बताइए, पंद्रह सेकंड का समय, इससे ज्यादा नहीं।
और अब जवाब का समय आ चुका है। आप सभी के कमेंट्स लाइव मैं देखता भी रहता हूं, तो टेंशन लेने की कोई जरूरत नहीं है। इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए। इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर ए है। अब ऑप्शन नंबर ए क्यों है ये पहले मैं आपको बता दूं कि सेल्यूलोज जो है, सेल्यूलोज जो है इसकी सेल्यूलोज जो है बनती, सेल्यूलोज से बनती है कॉटन फाइबर्स। और सेल्यूलोज की खासियत ये है कि ये स्ट्रॉन्ग है, मजबूत है। उसके बाद ये डाई एब्जॉर्बेंट है, यानी कि ये रंगों को अवशोषित कर लेता है, उच्च तापमानों को बर्दाश्त कर लेता है, हाई टेम्परेचर को बर्दाश्त कर लेता है। उसके बाद प्राकृतिक है, नेचुरल है। इसके अलावा कह सकते हैं कि ये अंदर से खोखला होता है, हॉलो फ्रॉम इनसाइड, इसीलिए ये सॉफ्ट भी होता है और साथ ही साथ ठंडा भी होता है, क्योंकि एयर आसानी से पास कर पाता है। That is why cotton fibres are also known as breathable fibres. इन्हें हम ब्रीदेबल फाइबर्स यानी श्वसन करने वाले तंतु यानी रेशे भी, रेशे, रेशों के नाम से भी जानते हैं। तो सेल्यूलोज से बने होते हैं cotton fibres and they are strong, dye absorbent, high high temperatures को बर्दाश्त कर सकते हैं, natural, hollow, soft, cool and breathable fibres. ठीक है, ध्यान रखिएगा। तो ये सारे गुण होते हैं सेल्यूलोज में जिससे बने होते हैं कॉटन फाइबर्स। तो correct option is option number A. इसीलिए गर्मियों के दिन में कॉटन के कपड़े आप पसंद, ये पहनना ज्यादा पसंद करते हैं, ना कि किसी पॉलिएस्टर या वुल के कपड़े। अगला सवाल question number two, which of the following ores do not contain iron? इनमें से वो कौन सा अयस्क है जिसमें आयरन नहीं है? हीमेटाइट, मैग्नेटाइट, लिमोनाइट या कैसीटराइट? ए, बी, सी और डी। जवाब, एक्सप्लेनेशन को सुनिए, नोट कीजिए। अब जब रोजाना all India Adda test series में बैठ रहे हो तो कम से कम इतनी तो कोशिश जरूर करें कि एक पेपर और पेन लेके बैठें कि जब सवालों का डिस्कशन हो रहा है तो उन सवालों का सही जवाब क्या और क्यों है, इन दोनों चीज को लिखा जाए। पहले क्या यानी वो ऑप्शन और उसके बाद क्यों यानी उसका रीजन, ये जानना जरूरी होता है, तब एमसीक्यू करने का फायदा है। Which of the following ores do not contain, ये तुम हो गया, हाँ, which of the following ores do not contain iron? Hematite, magnetite, limonite या cassiterite? A, B, C और D।
पिस्तौल पंडित का कहना है सर लिमोनाइट होगा, जबकि आपका जवाब ये बिल्कुल गलत है। ना ही लिमोनाइट है, ना ही मैग्नेटाइट है और ना ही हीमेटाइट है। इन तीनों में तो आयरन की मौजूदगी होती है, इन तीनों में आयरन की मौजूदगी होती है, लेकिन कैसीटराइट, कैसीटराइट जो है वो क्या है? It is a, it is also called tin oxide, it is also called tin oxide. इसका फॉर्मूला SnO2 है, इसका फॉर्मूला SnO2 है। ये दिखने में ओपेक है, ओपेक मतलब अपारदर्शी, जिसके आर पार नहीं देखा जा सकता। साथ ही साथ ये ट्रांसलूसेंट है, ट्रांसलूसेंट का मतलब सॉलिड है लेकिन पिघले हुए नेचर का, एक चमक सी होगी, जैसे आ, प्लास्टिक जब गलती है और उसी तरफ अगर चमकती भी रहे तो आप समझ रहे हो ना एक कैसा लस्चर आता है, उसी को हम ट्रांसलूसेंट कहते हैं। ये जनरली जो पत्थर वगैरह पहनते हैं ना, जेम्स, जेमस्टोन्स, जैसे जारकन, मूंगा, ये जो जेमस्टोन्स होते हैं उस जेम के काम ये आता है, जेम बनाने के काम ये आता है। और सबसे बड़ी बात कि ये cassiterite is an important source of tin, ये टिन का एक बहुत अच्छा स्रोत है। तो प्राचीन कालों से, प्राचीन कालों से कैसीटराइट एक बहुत अच्छा सोर्स रहा है किसका? टिन का। और आप जानते ही हो टिन का कितना बड़ा योगदान है आज के कमर्शियल फील्ड में। किसी भी लोहे या बाकी पदार्थ को जोड़ने के लिए हम टिन और लेड को ही मिला के सोल्डर के रूप में इस्तेमाल करते हैं। तो सोल्डर का भी देखो एक क्वेश्चन यहाँ क्लियर हो गया। तो एक एक क्वेश्चन का प्रॉपर एक्सप्लेनेशन नोट करना। सही जवाब ऑप्शन नंबर डी है। अगला सवाल question number three, which of the following is used as a coolant in nuclear reactors? परमाणु रिएक्टरों में शीतलक के रूप में निम्नलिखित में से किसका उपयोग किया जाता है? Which of the following is used as a coolant in nuclear reactors? Heavy water, cadmium, liquid sodium या ग्रेफाइट? बताइएगा। सर इनकम टैक्स क्लर्क के एग्जाम के लिए क्या ये हेल्पफुल होगा क्या? बिल्कुल, आपकी जहां भी देखो, जहां भी जनरल अवेयरनेस पूछी जाएगी वहां science के क्वेश्चंस आएंगे ही, और science के क्वेश्चंस फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी से ही तो पूछे जाएंगे, तो हर जगह ये आपके लिए फायदेमंद होगा। Science is a subject which is asked almost everywhere, right? तो क्वेश्चन नंबर थ्री का जवाब आ रहा है sir heavy water, and yes, coolant यानी शीतलक के रूप में इस्तेमाल किए जाने वाला, इस्तेमाल किया जाने वाला जो सब्सटेंस है वो भारी पानी यानी D2O के नाम से जाना जाता है। इसे हम D2O के नाम से जानते हैं, जिसे ड्यूटेरियम ऑक्साइड भी कहा जाता है, ड्यूटेरियम ऑक्साइड भी कहा जाता है। सबसे पहले क्यों इसका इस्तेमाल किया जाता है ये भी जानिए। सबसे पहले ये स्टेबल होता है, तो हम किसी भी अभिक्रिया में उसी पदार्थ का इस्तेमाल करते हैं जो कि अनस्टेबल हो। जितना ही अस्थाई होगा उतने ही बेहतर तरीके से वो रासायनिक अभिक्रियाओं में पार्टिसिपेट करेगा। लेकिन हम हैवी वाटर का इस्तेमाल इसलिए करते हैं क्योंकि एक तो ये स्टेबल है, दूसरा it is a non radioactive, non radioactive isotope. It is a non radioactive isotope of hydrogen. Hydrogen का वो वह समस्थानिक है जो कि रेडियोधर्मी नहीं है। रेडियोधर्मी नहीं होने का मतलब समय के साथ लगातार जो ऊर्जा का निष्कासन करे। A substance which is releasing energy continuously with respect of time, that substance is said to be radioactive. तो ये नॉन रेडियोएक्टिव है यानी रेडियोधर्मी नहीं है। किसका है ये समस्थानिक? तो ये हाइड्रोजन का समस्थानिक है, H Y D R O G E N. और एक बात ध्यान रखिएगा, डी टू ओ में एक प्रोटॉन होता है और एक न्यूट्रॉन होता है, one proton and one neutron. तो correct option is option number A. Information पूरा होना चाहिए। अगला सवाल question number four, atom bomb is made on the basis of, परमाणु बम किसके आधार पर बनाया जाता है? न्यूक्लियर फ्यूजन परमाणु संलयन, न्यूक्लियर फिशन परमाणु विखंडन, बोथ ए एंड बी या none of these. Question number four बताइएगा। Atom bomb is made on the basis of nuclear fusion, nuclear fission, both A and B और नन ऑफ दीज. तो परमाणु बम जो है, परमाणु जो बम है वो किससे बनाया जाता है? It is based on the basis of nuclear fission reaction. Nuclear fission यानी परमाणु विखंडन प्रक्रिया, और परमाणु विखंडन प्रक्रिया में एक हैवी न्यूक्लियस, अ हैवी न्यूक्लियस, अब भारी न्यूक्लियस किसे कहेंगे? तो भारी न्यूक्लियस जो होगा वो एक भारी एलिमेंट में ही होगा, एक ऐसा एलिमेंट होगा जिसमें न्यूक्लियस भी भारी होगा। तो हैवी एलिमेंट किसको लेते हैं हम? या तो हम यूरेनियम 235 को लेते या प्लूटोनियम 239 को लेते। तो plutonium 239 is not naturally occurring, है ना, बनाना पड़ता है, it is not naturally occurring, ये प्राकृतिक तरीके से नहीं पाया जाता। तो क्या आसानी से पाया जाता है? यूरेनियम 235। इसीलिए यूरेनियम 235 का इस्तेमाल किया जाता है। और किया क्या जाता है?
इस यूरेनियम 235 से एक न्यूट्रॉन को टक्कर करवाया जाता है। तो when a neutron is bombarded, when is, uh, when a neutron is bombarded over a heavy nucleus of uranium, जब एक न्यूट्रॉन को बहुत ही तेज एक्सीलरेट करा के हम एक यूरेनियम 235 के न्यूक्लियस के साथ टक्कर कराते हैं तो वो और छोटे और छोटे एलिमेंट्स में, जैसे बेरियम ले लो, स्ट्रॉन्शियम ले लो, या फिर रेडॉन ले लो, क्रिप्टन ले लो, तो बेरियम और समझ लीजिए क्रिप्टन में वो टूट गया और साथ ही साथ तीन नए न्यूट्रॉन भी बनाएगा, तीन नए न्यूट्रॉन भी बनाएगा और 200 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट का एनर्जी भी निकालता है। 200 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट का एनर्जी भी निकालता है। तो जब एक यूरेनियम 235 एक न्यूट्रॉन से, एक न्यूट्रॉन से zero N one, zero N one है ना, तो एक न्यूट्रॉन से जब इसकी टक्कर कराई जाती है तो ये बेरियम, क्रिप्टन, तीन नए न्यूट्रॉन और 200 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट के एनर्जी में टूट जाता है। और इसी अभिक्रिया को हम क्या कहते हैं? न्यूक्लियर फिशन रिएक्शन, जिस पद्धति से परमाणु बम तैयार की जाती है। तो सही जवाब ऑप्शन नंबर बी हुआ। अगला सवाल question number five, which of the following has least penetrating power? सबसे कम, सबसे निम्न बेधन क्षमता अल्फा कणों में है, बीटा कणों में है, गामा पार्टिकल्स नहीं कहलाएगा। मैं आपको ये जानकारी आज दे देना चाहूंगा कि gamma is not a particle, in fact gamma is an electromagnetic wave, so gamma is a ray, gamma is a ray, it is not a कण, it is not a particle. तो कहीं कभी भी गामा अगर पार्टिकल लिखा हुआ है तो याद रखना वो गलत लिखा हुआ है। बीटा एक पार्टिकल है, अल्फा एक पार्टिकल है। अल्फा पार्टिकल के पास ही सबसे कम बेधन क्षमता होता है। अल्फा पार्टिकल प्रोड्यूस कब होते हैं? तो they are produced, they are produced, ये कब प्रोड्यूस्ड होते हैं? तो they are produced during alpha decay, alpha decay of a radioactive nucleus. एक रेडियोधर्मी, एक रेडियोधर्मी नाभिक के विखंडन पर, विखंडन पर अल्फा डिके होता है और उसी दौरान अल्फा पार्टिकल्स निकलती हैं और इन्हीं की सबसे कम बेधन क्षमता होती है। इससे ज्यादा बेधन क्षमता बीटा पार्टिकल का और उस सबसे ज्यादा बेधन क्षमता गामा पार्टिकल्स का। ऑप्शन नंबर डी तो गलत ही है और सी बी भी गलत हो जाएगा। तो correct option is option number A. ठीक है, अगला सवाल question number six, optical fibres are mainly used in, जो ऑप्टिकल फाइबर्स हैं इनका इस्तेमाल ज्यादातर कहां किया जाता है? कम्युनिकेशन यानी संचार में, वीविंग यानी बुनाई में, म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स यानी वाद्य यंत्रों में। जैसे आपने देखा होगा कि जो गिटार्स होते हैं, जो गिटार्स होते हैं तो गिटार्स में ऐसी यहाँ पे ऐसे स्ट्रिंग लगी होती है ना, मान लो ऐसे एक हमने गिटार बना लिया, ठीक है, मान लेना कि ये गिटार है, एकदम मैंने गिटार बनाया नहीं है, और यहाँ पे ऐसे स्ट्रिंग्स होती हैं। तो कहता है कि जो म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स में स्ट्रिंग वगैरह होते हैं उनके लिए, उनके लिए म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स में जो स्ट्रिंग वगैरह यूज होते हैं उसके लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है ऑप्टिकल फाइबर्स का, या फिर खाद्य उद्योग में। तो optical fibres are used in communication. Correct option क्या होना चाहिए? Communication. And it works on the principle of, ये किसके, किसके सिद्धांत पर काम करती है? तो it works on the principle of, it works on the principle of total internal reflection, principle of total internal reflection. अंग्रेजी में टीआईआर के नाम से जानते हैं टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन, और हिंदी में हम इसे पूर्ण आंतरिक परावर्तन कहते हैं, पूर्ण आंतरिक परावर्तन कहते हैं। तो पूर्ण आंतरिक परावर्तन की वजह से, पूर्ण आंतरिक परावर्तन की वजह से ये क्या करता है? संचार में भी काम आता है। It is due to total internal reflection. Total internal reflection के फ्रेमवर्क पे ये काम करता है। सही जवाब ऑप्शन नंबर ए। अगला सवाल question number seven, what are soaps? साबुन क्या है? सॉल्ट्स ऑफ सिलिकेट्स, सिलिकेट के लवण हैं। Ester of heavy fatty acids, heavy fatty acids के ये एस्टर हैं, वसा अम्लों के, भारी वसा अम्लों के ये, अ, एस्टर हैं। सोडियम और potassium salts of heavier fatty acids, भारी वसा अम्लों के ये सोडियम और पोटेशियम के लवण हैं, या फिर they are a mixture of glycerol and alcohol, या फिर ये ग्लिसरॉल और अल्कोहल का ये एक मिश्रण है। बताइए ए बी सी और D. Question number seven, be fast. D D D D D लोग कह रहे हैं डी, लेकिन मुझे तो इसमें देखिए लग रहा है डाउट, क्योंकि डी तो glycerol and alcohol they will not make a soap, in fact glycerol and alcohol they will make a solution, वो एक विलयन बना लेंगे ना कि साबुन बना लेंगे। जबकि साबुन क्या होते हैं? तो भारी वसा अम्लों के, भारी वसा अम्लों के सोडियम और पोटेशियम के लवण होते हैं। Generally they are sodium and potassium salts of heavier fatty acids. ना ही ये एस्टर बनाते हैं, एस्टर बनाते ही वो ग्लोब्यूलर और लोब्यूलर हो जाएँगे, जैसे एक चर्बी होती है, जैसे एक चर्बी होती है सॉफ्ट और लोब्यूलर और ग्लोब्यूलर, वैसी हो जाएगी अगर एस्टर बनेगा तो। और सिर्फ सॉल्ट बनेगा वो भी सिलिका का साबुन, ये तो हो ही नहीं सकता, ये तो रफ इन नेचर होता है। तो ऑप्शन नंबर ए भी नहीं होगा, ऑप्शन नंबर बी भी नहीं होगा। The correct option is option number C, भारी वसीय अम्लों का सोडियम और पोटेशियम का लवण। Correct option option number C. अगला सवाल क्वेश्चन नंबर एट, Rubber is coagulated from latex by adding. बहुत ही कॉमन सवाल है और मैं बता दूं इस सवाल में अगर इन चारों में से भी जो सही जवाब है अगर ऑप्शन में ना हो तो क्या ऑप्शन में रहेगा तब भी आपको जवाब लगाना है सही, आपको वो भी मैं बताऊंगा। Rubber is coagulated from latex by adding, rubber को लैटेक्स से जोड़कर जमा किया जाता है कौन से अम्ल को मिलाकर? Hydrochloric acid, acetic acid, sulphuric acid या फिर carbonic acid. Question number eight, be fast guys. Garima गलत हो रहा है और गलत हो रहा था, यही मैं कुछ दिनों से देख भी रहा था और मैं ये भी देख पा रहा था कि अगर डेढ़ सौ या दो सौ बच्चे लाइव हैं तो उनमें से 25 तो 30 ऐसे बच्चे हैं जो सवालों का जवाब जानते हैं, बाकी जो कोशिश कर रहे हैं सौ डेढ़ सौ बच्चे वो अगर सही जवाब क्या है ये जान गए तो उसकी रीजन नहीं समझ पा रहे हैं और उस बेचारे उस सवाल को बस रट ले रहे हैं। तो आपको दया उस सवाल पे नहीं दिखानी, आपको अपने किस्मत के बारे में, अपने फॉर्च्यून, अपने डेस्टिनी के बारे में सोचना है कि मुझे अपने कंधे पे द थ्री गोल्डन स्टार चाहिए, इंस्पेक्टर बनना है सीजीएल का, या फिर railway में group d क्लियर करके railway की नौकरी लेनी ही लेनी है। इस उम्मीद से नहीं, इस हौसले और जुनून से पढ़िए। जब जब एक सवाल को करवा रहा हूं तो उसका पूरा एक्सप्लेनेशन करवा रहा हूं, उस एक्सप्लेनेशन को कॉपी पे जॉट डाउन करिए। आप देखिएगा कि रोजाना हर एक सब्जेक्ट के अगर 20 एमसीक्यूज भी प्रॉपर उसके इंफॉर्मेशन के साथ आप कर रहे हो तो एक महीने पे, एक महीने बाद आपके पास इतना जिस्ट हो जाएगा कि सिर्फ उसी जिस्ट को आप कर जाओ ना तो वही जिस्ट बाकी किसी और स्टूडेंट के लिए भी रामबाण साबित होगा। But the thing is, are you doing it? No. तो अभी भी वक्त है, आज से अभी से लग जाओ। कल AIATS paper 1 हमने करा था, आज AIATS paper हम 2 कर रहे हैं, इसके बाद फिर हम AIATS करेंगे, all India data series paper 3, paper 4। जब तक कि हमारी एग्जामिनेशन में हमारी सिलेक्शन नहीं हो जाती, we will try every way out so that हमारी सुधार हो, इंटरनली सुधार हो। सिर्फ ये नहीं करना है कि बस, अम, टाइम लिमिट, टाइम मैनेजमेंट सुधार लेना है, भले ही गलती इतनी हो, परसेंटेज रख लेते हैं कि सर 80 सही और 20 तो गलत होगा ही क्योंकि जल्दी जल्दी करना है। नहीं, you have to be patient, you have to be calm, composed, तब जाके कुछ भी चलता है। ये, ये नेचर भी है ना प्रकृति, तो इसमें भूचाल आती हैं, इसमें तूफान आता है, इसमें दावानल भड़कता है, लेकिन ultimately nature comes to its peace, अपने शांति की ओर वो खुद ही आ जाती है। तो we are the parts of nature, हम भी इस प्रकृति के अंतर्गत ही आते हैं। तो हमें भी ये समझना होगा कि देयर आर वेरियस वेज, कई सारे तरीके हैं जिनको हमें अपने ऊपर इस्तेमाल करके अपने आप को परफेक्ट तो नहीं बट परफेक्शनिस्ट एक तरीके, एक रास्ते की ओर अग्रसर करना होगा खुद को। चलिए आगे बढ़ते हैं। इस सवाल का देखो सही जवाब option number A hydrochloric acid है। हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ मिलाकर रबड़ को कोएगुलेट किया जाता है, जमा किया जाता है। अगर ऑप्शन में हाइड्रोक्लोरिक एसिड ना भी होता, अगर यहां पे मीथानोइक एसिड लिखा होता, अगर यहां पे मीथानोइक एसिड लिखा होता तो क्या वो जवाब सही होता? बिल्कुल गलत होता। लेकिन अगर यहां पे इथानोइक एसिड लिखा होता तो ध्यान रखिएगा इथानोइक एसिड के साथ मिला के रबड़ को कोएगुलेट किया जाता है लैटेक्स के साथ। When ethanoic acid is mixed up with latex, then rubber can be coagulated, जमा किया जा सकता है। So correct option is option number A for the for this answer. या इथानोइक एसिड होता तब भी सही होता। अगला सवाल question number nine, paper is manufactured using, paper किसके द्वारा मैन्युफैक्चर यानी निर्मित किया जाता है? वुड और resin, wood sodium and bleaching powder. देखिए ब्लीचिंग पाउडर तो पेपर को कोरोड कर देगा यानी कुरेद के खत्म कर देगा, तो ब्लीचिंग पाउडर तो किसी भी हाल में नहीं हो सकता। तो ऑप्शन नंबर बी और ऑप्शन नंबर सी तो यूं ही खारिज होते हैं। अब बचा ऑप्शन नंबर ए और option number D, wood and resin, wood calcium hydrogen sulphate and resin. तो देखिए लकड़ी और रेजिन को मिला के हम पेपर तो बना लेंगे, लेकिन उस वो लिखने योग्य, वो लिखने योग्य भी हो, इसके उसके ऊपर हम कुछ लिखें तो वो हमें वापस रिफ्लेक्ट होके दिखे भी, इस चीज के लिए हम कैल्शियम और हाइड्रोजन सल्फेट का इस्तेमाल करते हैं एज अ रिफाइनिंग प्रोसेस। तो इन चारों का ही इस्तेमाल होता है पेपर को बनाने में। तो सही जवाब ऑप्शन नंबर डी होगा। अगला सवाल question number ten, which synthetic fibre is known as artificial silk? कृत्रिम रेशम किस सिंथेटिक तंतु को कहा जाता है? कॉटन, रेयन, टेराइलिन या फिर nylon? Question number ten, fifteen seconds. Question number six, question number ten, जल्दी बताइए, fifteen seconds and your time ends here. And artificial silk, artificial silk हम किसे कहते हैं? तो आर्टिफिशियल सिल्क हम रेयॉन को कहते हैं। और रेयॉन को पता है क्यों कहते हैं? रेयॉन को इसलिए कहते हैं क्योंकि रेयॉन इज नथिंग, वो क्या है? तो एक चिपचिपा, जो कह सकते हो ना, जो हाथों में चिपक जाए, जैसे मधु या फिर आटे की जो लेई बनती है। कभी कभार हम पेपर्स या फिर डेकोरेटिव आर्टिकल्स चिपकाने के लिए आटे में पानी मिला के गर्म कर देते हैं तो वो भी थोड़ी लसलसा यानी विस्कस हो जाता है। तो rayon is nothing but it is a viscous solution किसका? ऑफ सेल्यूलोज। तो सेल्यूलोज का ही ये विस्कस सोल्यूशन है, जो ड्राई है वो पेपर कॉटन अलग अलग रूपों में है, वही अगर विस्कस हो जाए तो वो हम उस, उससे हम क्या तैयार कर लेते हैं? कृत्रिम रेशम यानी आर्टिफिशियल सिल्क ऑब्टेन कर लेते हैं। रेयन को हम ये भी कहते हैं कि it is a regenerated, मतलब दोबारा से एक सेल्यूलोज को तंतु के रूप में हमने प्रदर्शित किया है, and that is called artificial silk. It is also called regenerated cellulose fibre. Generally ये किससे ऑब्टेन किया जाता है? ऐसा नहीं कि रेयन मतलब प्लास्टिक मिला दिया। बहुत लोगों के दिमाग में कई तरह की भ्रांतियां होती हैं कि अरे ये प्लास्टिक का सूता है, अरे how can a thread be of plastic, समझ रहे? वो तो कभी भी कारगर नहीं होगा, कहीं से भी टूट जाएगा। It is nothing but they are regenerated regenerated cellulose fibre, और ये अमूमन लकड़ियों से और एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट्स यानी जो खेतों में जितने भी और उत्पाद हैं उससे ही हम इसे प्राप्त करते हैं और फिर रेयन बनाते हैं। तो खेतों में जो बाकी फसलें जब सड़गल जाती हैं तो आपको क्या लगता है कि वो किसी काम नहीं आते? उनके जो फाइबर्स होते हैं they are again fermented fermented processed, और उनके अंदर से थ्रेड्स को निकाल के हम आर्टिफिशियल सिल्क यानी रेयन भी बनाते हैं, और उसी से फिर कपड़े और गारमेंट्स भी बाजारों में बिकते हैं। और वही जो रद्दी के भाव भी नहीं पूछा, वही एक ब्रांड जब बना के सामने आती है तो हजारों लाखों करोड़ों हम देने के लिए तैयार हो जाते हैं। द मनीष मल्होत्रा का लहंगा एंड फलाना एंड ढीमका। तो सही जवाब ऑप्शन नंबर बी है। अगला सवाल question number 11, the combustible material at the tip of safety match, माचिस के तिल्ली के ऊपर जो जलने योग्य ज्वलनशील पदार्थ है वो क्या है? सल्फर, मैंगनीज डाइऑक्साइड, फास्फोरस या antimony sulphide. 15 seconds to go. जहां गलत हो रहा है कोई दिक्कत नहीं, उसका जवाब और कारण लिखिए, नोट कर लीजिए। नोट करिएगा तो आपको उस वक्त का अंदाजा होगा, उस वक्त की कीमत समझ में आएगी कि इस वक्त में हमने कुछ गलत किया, और उस चीज को दोबारा जब आप पढ़ोगे ना तो the brain will recall that thing when this question come again. जब ये सवाल दोबारा आएगा तो मस्तिष्क दोबारा आपको बताएगा कि उस समय पे यही क्वेश्चन अटका था, तब तुमने इसे लिखा था, दोबारा रात में पढ़ा था। और जब ये चीजें ब्रेन रिकॉर्ड करके रखता है तो दोबारा आपसे गलती होने की प्रोबेबिलिटी ना के बराबर हो जाती है। तो revision is always important. Your time ends and correct जवाब है option number D, antimony sulphide. वो ज्वलनशील पदार्थ जो माचिस के तिल्ली के ऊपर पाई जाती है वो ना तो सल्फर है, ना तो मैंगनीज डाइऑक्साइड, ना ही phosphorus. It is antimony sulphide. In fact हम इसे एंटीमनी ट्राइसल्फाइड के नाम से जानते हैं। It is antimony trisulphide. Generally जो इस्तेमाल होता है वो एंटीमनी ट्राइसल्फाइड होता है, तो इसका ऑप्शन डी है। अगला सवाल question number 12, which of the following roofs provide better protection against fire? इनमें से कौन सी ऐसी छत होगी जो हमें आग से बेहतर सुरक्षित रखेगा? सीमेंट का बना हुआ एक स्लैब, एस्बेस्टोस की एक शीट, ये रीइंफोर्स्ड कंक्रीट यानी और भी प्रबल यानी और भी मजबूत किया गया और भी मोटा किया गया एक सीमेंट का टुकड़ा यानी कंक्रीट, या फिर इनमें से कोई नहीं। मतलब एक जो नॉर्मल अभी जैसे हम जिस छत में है सीलिंग जो कंक्रीट का बना हुआ है, और एक भारी भरकम कंक्रीट से एक बार बना दिया, एक बार एस्बेस्टोस, कौन ज्यादा हमें अपने आ, कौन ज्यादा हमें अपना बचाव करने के लिए मददगार रहेगा, एस्बेस्टोस की, कंक्रीट की या हाई कंक्रीट की? तो मैं बता दूं asbestos is famous only because इसके पास इसके पास हाई क्या होती है, तो हाई थर्मल कंडक्टिविटी होती है, लेकिन हाई थर्मल कंडक्टिविटी ऊष्मा गर्म हो जाएगा लेकिन ये जल्दी कंबस्ट नहीं होता। It is low very has a very low combustible nature. मैं इसमें लिख देता हूं asbestos sheet, asbestos sheet has high thermal conductivity, has high thermal conductivity. इसका मतलब क्या होगा मैं बता रहा हूं। बहुत लोगों ने, ऐसा तो नहीं है कि आप में आप आप में से किसी ने एस्बेस्टोस की एक शीट नहीं देखी। एस्बेस्टोस की शीट कई जगह आपने देखा होगा, लोग अपने घरों पर ऐसे एस्बेस्टोस की शीट भी लगाए हुए रहते हैं। समझ लो जो गरीब तबके के हैं उनके पास अभी इतना पैसा नहीं है कि वो सीमेंट के स्लैब्स लगवा के, पिलर्स बनवा के अपने घरों में रह सके, तो वैसे ये एस्बेस्टोस के शीट्स का इस्तेमाल करते हैं। अगर कभी गलती से, अगर आप अच्छे घरों को बिलोंग करते हो, मतलब गरीबी नहीं देखी, तो अगर कभी कोई ऐसा दोस्त है ना जिसका एस्बेस्टोस का घर है, तो उसमें उसके घर जाके देखो, और स्पेशली तब जाओ जब दिन के 12 बज रहे होंगे या 12 के बाद या फिर 2-3 बजे। आप अंदर जाके देखोगे इतनी गर्मी होती है, इतनी गर्मी होती है कि पंखा नहीं लगता है, बॉयलर चल रहा है, समझ रहे हैं, ब्लोअर चल रहा है। और आ, रात में उसी घर में जाओगे, उसी घर में जाओगे तो उतनी ही शीतलता मिलेगी जितना कि एक कंक्रीट के घर में पंखा या कूलर चलने के बाद भी नहीं मिलेगा। एस्बेस्टोस का नेचर है कि इसका थर्मल कंडक्टिविटी अच्छा है, और थर्म का मतलब थोड़ा सा समझिएगा, एक सवाल पे टाइम दोगे दोबारा ऐसा सवाल आएगा कभी गलती नहीं करोगे। थर्मल शब्द का मतलब कहां से आता है? ऊष्मा यानी हीट से।
और हम जानते हैं हीट गर्माहट को भी कहते हैं और ठंडक को भी कहते हैं। तो जब इसकी कंडक्टिविटी हाई है तो जितनी तेजी से ये गर्माहट को खींचता है उतनी तेजी से गर्माहट को ये रिलीज भी करता है और ठंडक को भी ग्रहण करता है। इसीलिए जितना जल्दी ये दिन में गर्म होता है उतने ही तेजी से ये रात को ठंडा भी होता है। लेकिन उसी जगह पे सीमेंट, रीइंफोर्स्ड कंक्रीट एंड, uh, चौथा ऑप्शन तो हो ही नहीं सकता, ये हमें फायर से बेहतर नहीं बचा पाता क्योंकि इसके पास मॉइस्चर को अब्सॉर्ब करने की अच्छी कैपेसिटी होती है जो कि बाकियों में नहीं है। इसीलिए वो हाई थर्मल कंडक्टिविटी के साथ साथ हाईली कंबस्टिबल इन नेचर भी होते हैं, जो कि एस्बेस्टॉस जो होता है वो हैज लो कंबस्टिबल नेचर, बहुत ही कम ज्वलनशील ये होता है, लो कंबस्टिबल नेचर। मुझे उम्मीद है कि ये सवाल आप सभी को अब समझ में आ गई होगी और दोबारा कभी गलती नहीं करोगे। अगला सवाल question number 13, glass is made from the mixture of, कांच किससे मिलकर बना होता है? Quartz and mica, sand and salt, sand and silicates या नन ऑफ द अबव। रेत, नमक, क्वार्ट्ज और अभ्रक, रेत और सिलिकेट किससे मिलके बनता है, या इनमें से कोई नहीं? इनमें से बाकी दिया हुआ तीन ऑप्शन गलत है। बताइए क्या सही जवाब है? ठीक है, जल्दी बताइए। Glass is made up of, and glass is made up of भाई, it is made up of sand and silicates, it is made up of sand and silicates. रेत और सिलिकेट से मिलकर बनता है क्या? ग्लास। 13 का सही जवाब बिल्कुल सही, option number C, sand and silicates. रेत और सिलिकेट से मिलके बनता है ग्लास। और मैं ये बताना चाहूंगा कि ग्लास भी ना कई तरह की होती हैं, depending upon the percentage of sand and silicates within it. कितना प्रतिशत सिलिकेट है, कितना प्रतिशत उसमें, अ, सैंड है और बाकी थोड़ी कुछ इंप्योरिटीज हैं, उसके आधार पे ग्लासेस के कई रूप भी हैं। मैं कुछ नामों को यहां लिखना चाहूंगा, इनके बारे में कई बार सवाल भी पूछा गया है। चाहे वो सोडा ग्लास हो, जिसे हम सोडा लाइम ग्लास भी ज-, अ, के नाम से भी जानते हैं, चाहे वो सेफ्टी ग्लास हो, या फिर वो बुलेट प्रूफ ग्लास हो, या फिर वो बुलेट प्रूफ ग्लास हो, या फिर वो लैमिनेटेड ग्लास हो, लैमिनेटेड ग्लास हो, या फिर वो क्राउन ग्लास हो, या फिर वो फ्लिंट ग्लास हो, या फिर वो कलर्ड ग्लास हो, या फिर वो लेड क्रिस्टल ग्लास हो, कई तरह की, कई तरह की कांच बनाई जाती है रंगीन दिखने के लिए भी। कहीं रेड ग्लास चाहिए, कहीं ब्लू ग्लास चाहिए, कहीं व्हाइट ग्लास चाहिए, कहीं सिल्वरी चाहिए, तो अलग-अलग टेक्सचर के लिए अलग-अलग अशुद्धियाँ भी मिलाई जाती है ताकि उसका वैसा वर्ण आ जाए यानी पिगमेंट आ जाए। तो कई तरह के कांच बनते हैं, उनके कुछ एग्जांपल्स मैंने यहां लिख दिए हैं। इसका सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी। अगला सवाल चलते हैं क्वेश्चन नंबर 14 की ओर। Polythene is industrially prepared by the polymerization of. Polythene का औद्योगिक रूप से तैयार किया जाता है किसको मिला के? मीथेन को मिला के, स्टाइरीन को मिला के, एसिटिलीन को मिला के या इथाइलीन को मिला के। Polythene is industrially prepared by the polymerization of. Polymerization एक ऐसी विधि होती है जिसमें बहुत सारे मोनोमर्स जुड़ के एक पॉलीमर को बनाते हैं। तो कहता है पॉलीथीन किन मोनोमरों के जुड़ने की विधि से तैयार होते हैं? मीथेन के, स्टाइरीन के, एसिटिलीन के या इथाइलीन के? बताइएगा। तो देखो मोनोमर होता है इथाइलीन और यही इथाइलीन बहुत सारे एक साथ अगर जुड़ जाएं तो ethylene plus ethylene plus ethylene plus n number of ethylenes, जब ये जुड़ेंगे तो ये बना लेंगे पॉलीइथाइलीन, ये जिसे हम पॉलीथीन भी कहते हैं। तो सही जवाब ऑप्शन नंबर डी होगा। D is the correct answer. बिल्कुल। अगला सवाल question number 15, a mixture of water and alcohol can be separated by. जल और अल्कोहल का एक मिश्रण अगर हमें अलग-अलग करना हो तो कौन सी विधि सबसे बेहतर रहेगी? फिल्ट्रेशन यानी निस्पंदन की विधि, वाष्पीकरण यानी इवापोरेशन की विधि, डिस्टिलेशन यानी आसवन की विधि, या फिर डिकेंटेशन जिसे हम अवनति कहते हैं, मतलब धीरे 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 परस्पर मात्रा का भी कम होते जाना। बताइए ए बी सी या D. Question number 15, your time starts now, 15 seconds. A mixture of water and alcohol can be separated by filtration, evaporation, distillation or decantation. And yes, the correct option is option number C. Water and alcohol को, पानी और अम्ल को हम तभी सेपरेट कर सकते हैं जब उनकी मात्रा धीरे-धीरे कम होने लगे, यानी अवनति के माध्यम से। Correct option is option number D. Option number D या सी।
बेटा अवनति से अगर वाटर धीरे धीरे अल्कोहल से तो वाटर और अल्कोहल में से कौन जल्दी जल्दी एफरवेसेट कर जाएगा? हवा में। हवा में आसानी से डिफ्यूज कर जाएगा ये अल्कोहल अगर वाटर थोड़ा सा भी इसके साथ अलग अलग हुआ, अगर हम इस प्रोसेस को फॉलो करें। तो बेटा ये प्रोसेस कभी भी नहीं हो सकता। इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर सी डिस्टिलेशन है। डिस्टिलेशन यानी आसवन विधि के माध्यम से ही, आसवन विधि के माध्यम से ही एक तरफ हम बीकर पे, एक तरफ हम बीकर को बंसन बर्नर पे चढ़ा देते हैं जिसमें ये पानी और अल्कोहल मिला हुआ है, और दूसरे तरफ जो इसकी भाप होती है, जो इसकी भाप होती है वो एक तरफ इकट्ठी हो रही होती है और कंडेंस करके फिर एक जगह कलेक्ट हो रही होती है। तो यहाँ भाप बना, भाप फिर ठंडा हुआ, फिर पानी की बूंद बनी, तो एक तरफ वाटर और दूसरे तरफ अल्कोहल, क्योंकि सबकी अपनी घनत्व, सबकी अपनी आणविक घनत्व अलग अलग होती है। Atomic density and molecular density सबकी अलग होती है, चाहे वो अम्ल हो या वाटर। तो अल्कोहल अलग सेपरेट हो जाता है और वाटर अलग सेपरेट हो जाता है, और इसी विधि को हम आसवन विधि कहते हैं। एक होती है फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन, जिसे हम आंशिक आसवन विधि कहते हैं, मतलब कुछ मात्रा में उसमें से चीजें अलग की जाती हैं। तो यहां जो विधि है वो है ऑप्शन नंबर सी। अगला सवाल question number 16, hydrometer is an instrument, hydrometer is an instrument for measuring sound in water to detect the presence. हाँ, मैं तो कंफ्यूजन बनाऊंगा ना विनीत, वरना आपकी कॉन्फिडेंस कैसे चेक होगी? अगर भीड़ की राह देख आप भीड़ के पीछे लग जाओगे तो भीड़ को लीड कब करोगे? You have to be the leader, you have to come at the top, you have to be the change. आपको बदलाव की वजह बननी पड़ेगी, बदलाव के अंतर्गत नहीं आइए। Hydrometer is an instrument for measuring sound in water. क्या हम इसका इस्तेमाल पानी में ध्वनि मापने के लिए करते हैं, या वायुमंडल में हाइड्रोजन की उपस्थिति का पता लगाने के लिए करते हैं, या फिर तरल पदार्थों के विशिष्ट गुरुत्व को मापने के लिए करते हैं, या वायुमंडलीय आर्द्रता में परिवर्तन का पता लगाने के लिए हम हाइड्रोमीटर का इस्तेमाल करते हैं? क्वेश्चन नंबर 16 का सही जवाब क्या होगा? हाइड्रोमीटर। अगर देखो साउंड सुनना होता तो इसके लिए इस्तेमाल करते हाइड्रोफोन का। Hydrophone is an instrument which is used to, which is used to measure or detect sound under water. To detect the presence of hydrogen in atmosphere, ये तो इसका कोई मतलब ही नहीं बनता कि हाइड्रोजन की उपस्थिति का पता लगाने के लिए हम हाइड्रोमीटर का इस्तेमाल करते, ऐसी कोई मीटर नहीं है जो हाइड्रोजन का पता लगा के हाइड्रोमीटर, ये तो बिल्कुल गलत। For measuring specific gravity of liquids, अलग अलग द्रव्यों के विशिष्ट घनत्व को मापने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है, बिल्कुल सही जवाब। क्या वायुमंडलीय आर्द्रता में बदलाव के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है? नहीं, that is a different instrument, that is not What? That is not hydrometer, that is hygrometer, H Y G R O. जो वायुमंडलीय आर्द्रता में बदलाव को पता लगाएगी ना, दैट इज हाइग्रोमीटर। हाइग्रोमीटर विशिष्ट घनत्व को मापने के लिए हाइड्रोमीटर का इस्तेमाल किया जाता है। सही जवाब ऑप्शन नंबर सी है। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 17, which thermometer is used to indicate the lowest thermometer, lowest temperature? सबसे कम तापमानों को, सबसे कम तापमानों को प्रदर्शित करने के लिए किस तरह की तापमापी की आवश्यकता होती है? Clinical thermometer, gas thermometer, alcohol thermometer या रेजिस्टेंस थर्मोमीटर। तो इन तीन चार थर्मोमीटर में से एकमात्र अल्कोहल थर्मोमीटर ही एक ऐसा थर्मोमीटर है जो बहुत कम तापमानों तक भी कार्यशील यानी वर्कफुल रहता है, जिससे हम कार्य करा सकते हैं। गैस थर्मोमीटर, क्लिनिकल थर्मोमीटर और resistance thermometer, it can not indicate lower temperatures. तो सही जवाब ऑप्शन नंबर सी होगा। अगला सवाल question number 18, vulcanization is a science of studying volcanoes, method of degrading polymers, process connected with the making of voltaic cells या process of hardening of rubber by heating it with sulfur. Vulcanization पद्धति किसे कहते हैं? क्या यह ज्वालामुखियों का अध्ययन है? बिल्कुल नहीं। क्या यह पॉलीमर को जब तोड़ के मोनोमर में बदला जाता है उसको वह विधि है? यह भी नहीं है। तीसरा, process connected with the making of voltaic cell, voltaic cell मतलब आप समझ रहे हो ना, जो वोल्ट, वोल्टेज प्रदान करे, तो वोल्टेज प्रदान करने वाली बैटरीज का निर्माण करने, निर्माण करने की पद्धति को वल्कनाइजेशन कहते हैं। यह भी गलत जवाब है। वल्कनाइजेशन एक ऐसी विधि है जिसमें हम रबड़ को हार्ड करते हैं और भी कठोर बनाते हैं सल्फर के साथ मिलाकर या गर्म करके। सही जवाब ऑप्शन नंबर डी है। अगला सवाल question number 19, which one among the following polymers is used for making bulletproof material? इनमें से कौन सा ऐसा पॉलीमर है जिसका इस्तेमाल बुलेट प्रूफ सब्सटेंस बनाने के लिए किया जाता है? पॉलीविनाइल क्लोराइड, पॉलीस्टीरीन, पॉलीइथाइलीन या पॉलीअमाइड? जल्दी बताइएगा question number 19। So I can see more than 100 people live now, and, uh, I can only say if you participate, if you are participating in this All India Adda Test Series for coming more 20 to 30 days, आगे आने वाले 20 से 30 दिनों तक अगर आप रोजाना all India Adda test series, ये जो रोजाना 9 बजे रात में हो रहा है मंडे टू सैटरडे, अगर आप इसमें भी बने रहते हो ना, तो विज्ञान के करीबन 1500 से 2000 क्वेश्चंस आप सॉल्व कर लोगे।
Total physics, chemistry and biology से। ये railway, NTPC, group D, MTS, DRDO, CHSL examination के लिए रामबाण साबित होने वाला है। इसलिए रोजाना 9 बजे SSC adda पे ट्यून इन करना ना भूलें। और अगर ये सारे सवाल आपको सही लग रहे हैं, इसके एक्सप्लेनेशन में आपको मजा आ रहा है, तो लाइक करना नहीं भूलेंगे, शेयर करना नहीं भूलेंगे, क्योंकि जितने बच्चों तक पहुंचेगा, आप समझ रहे हैं ना, ये जो अनएम्प्लॉयमेंट की मार है ये भी थोड़ी सी खत्म होगी। भाई वैकेंसीज कंप्लीट नहीं हो रही हैं, क्यों? कहीं ना कहीं मेरिट भी कम है ना। अगर मेरिट की तादाद बढ़ा दी जाएगी तो सरकार के पास कोई दूसरा रास्ता भी नहीं है। If we are in full merit, एक दिन ये भी आंदोलन होगा, या तो अब आप चलाने दो या तो हमें चलाने दो, है ना। मेरिट में लाना है हमें। पॉलीविनाइल क्लोराइड, और देखिए धीरे धीरे ये व्यवस्थाएं सुधर रही हैं, वैकेंसीज कई आ रही हैं। ऐसा नहीं है कि आ, सरकार को या फिर जो गवर्निंग बॉडी होती है एजुकेशन मिनिस्ट्री में उनको समझ में नहीं आता होगा। हाँ, वक्त लगता है, प्रोसेसेस चल रही हैं। जैसे आंदोलन जरूरी है वैसे हमारा पढ़ना और उनका काम करना भी जरूरी है। So the show must go on, आपका काम करना बहुत जरूरी है। इसका सही जवाब पॉलीस्टीरीन है। पॉलीस्टीरीन का इस्तेमाल किया जाता है या पॉलीइथाइलीन का, पॉलीअमाइड का या पॉलीविनाइल क्लोराइड का, बताइए। Question number 19, D D D D D, और बिल्कुल सही यस्टरडे, या बिल्कुल पॉलीअमाइड, पॉलीअमाइड का इस्तेमाल किया जाता है। पॉलीइथाइलीन तो भैया सब्जी वाले देते हैं ना, कांदा ले लो, भिंडी ले लो, परवल ले लो, सब्जी ले लो, या फिर कोई और सामान लेने के लिए भी आप पॉलीथीन का इस्तेमाल करते हैं। पॉलीस्टीरीन और polyvinyl chloride, polyvinyl chloride generally pipes वगैरह बनाने के लिए इस्तेमाल होता है। Polystyrene are generally use for making artificial toys, है ना, खिलौने वगैरह बनाने के लिए, या फिर जो केसेस होते हैं आ, कुछ रखने के लिए, चाहे वो ड्रिल मशीन का सेट हो या फिर कोई भारी मटेरियल हो जिसको प्लास्टिक के केस में रखना है, तो उसके लिए पॉलीस्टीरीन का इस्तेमाल होता है। लेकिन पॉलीअमाइड का इस्तेमाल किया जाता है for making bullet proof material, ताकि गोली भी लगे तो आके उसमें चिपक जाए, आर पार ना हो पाए। तो सही जवाब ऑप्शन नंबर डी है। तो पॉलीअमाइड क्या कर देती है, किसी भी मटेरियल को इन इलास्टिक बना देती है। कैसी इन इलास्टिक? परफेक्टली इन इलास्टिक बना लेती है, ताकि गोली भी आए तो उसमें चिपक जाए, वापस से मोशन ना हो। ठीक है ना। अगर टकराने के बाद मोशन होगा तो that will lead to explosion, विस्फोट। समझ पा रहे हैं? तो एक बुलेट प्रूफ मटेरियल सिर्फ बचाता ही नहीं है, उसके बाद के झटके को भी अब्जॉर्ब कर लेता है। ध्यान रखना, इन बातों को सोचते नहीं आप सब। अगला सवाल question number 20, which one of the following is not a chemical change? इनमें से कौन एक रासायनिक अभिक्रिया नहीं है? मतलब तीन इसमें रासायनिक अभिक्रियाएं हैं।
सब्लिमेशन ऑफ आयोडीन यानी आयोडीन का ऊर्ध्वपातन, रस्टिंग ऑफ आयरन लोहे का जंग लगना, बर्निंग ऑफ मैग्नीशियम मैग्नीशियम का जलना, या इलेक्ट्रोलाइसिस ऑफ वाटर पानी का विद्युत अपघटन, पा-, पानी का विद्युत अपघटन। इनमें से कौन सा एक केमिकल चेंज नहीं है? Question number 20, sublimation of iodine, rusting of iron, burning of magnesium या इलेक्ट्रोलाइसिस ऑफ वाटर। 20 का बी, कुछ लोग कह रहे हैं D, Sunita Panwar is saying D. बेटा इलेक्ट्रोलाइसिस हो रहा है तो यहाँ तो ये तो केमिकल चेंज है ना, तो डी तो नहीं होगा। मैग्नीशियम बर्न कर रहा है, मैग्नीशियम ऑक्साइड बनेगा, केमिकल चेंज है। रस्टिंग ऑफ आयरन, आयरन का जो रस्ट बनेगा, आयरन जो है वो केमिकल चेंज करके कंपाउंड नया बना लेगा। लेकिन सब्लिमेशन ऑफ आयोडीन, आयोडीन क्या करेगा, सॉलिड से डायरेक्टली समझ लो गैसियस मॉलिक्यूल बनाया और वो वापस से कंडेंस किया तो फिर से सॉलिड बन जाएगा। सब्लिमेशन एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें एक अवस्था स्किप होती है और वापस से उतनी ही टेम्परेचर और प्रेशर मिल जाए तो फिर उस अवस्था में वो वापस आ जाती है। तो इसमें से जो एक रासायनिक बदलाव नहीं है वो है option number A, sublimation of iodine. ध्यान रखिए, option number A is the correct answer. अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 21, the most common reared in India is. तो भाई इस सवाल का जवाब वो जिसे हनी बी का साइंटिफिक नेम भी पता होगा। Scientific name of Indian honey bee, scientific name of Indian honey bee का सही जवाब दे देगा कि वो कौन सी प्रजाति की मधुमक्खी है जिसका पालन, जिसका पालन भारत में किया जाता है। Apis florea, Apis dorsata, Apis indica या Apis mellifera. A, B, C और D. And the correct answer is option number C, Apis indica. Apis indica is the most common species of honeybee reared in India. अगला सवाल question number 22, Which of the following are edible marine fishes? इनमें से कौन स्वादिष्ट और खाद्य संबंधी खारे पानी की मछलियां हैं? मरीन मतलब खारे पानी, फ्रेश वाटर मतलब साफ पानी जिसमें नमक ना हो। तो देखिए कातला की बात करूं, रोहू की बात करूं और क्लेरियास जिसे हम मागूर के नाम से भी जानते हैं, ये तीनों क्या है? फ्रेश वाटर फिशेस, ताजे पानी की मछलियां हैं, फ्रेश वाटर फिशेस।
ठीक है। दूसरा, hilsa, hilsa is a marine water, लेकिन ये सॉफ्ट, ये इसके बच्चे जो है ब्रीड होते हैं साफ पानी में। पॉम्फ्रेट्स मरीन वाटर में होता है, मैकरल्स भी मरीन वाटर में होता है। हेटेरोन्यूप्टिस, वेलागो एंड कातला, इसमें कातला भाई फ्रेश वाटर का है तो ये तो नहीं होगा। और लैबियो रोहिता रोहू फिश का नाम है, कलबासू और सिंगी ये भी क्या है, फ्रेश वाटर है, तो ऑप्शन नंबर डी भी नहीं होगा, ऑप्शन नंबर सी भी नहीं होगा, ऑप्शन नंबर ए भी नहीं होगा। सही जवाब हिल्सा, पॉम्फ्रेट और मैकरल्स, ये तीन ऐसी मछलियां हैं जो कि खारे पानी की मछलियां हैं। और एक बात इस हिल्सा मछली के बारे में ध्यान रखना, ये एक एग्जॉटिक फिश है, काफी महंगी मछली भी होती है, और ये अपना बच्चा साफ पानी यानी मरीन वाटर में नहीं, फ्रेश वाटर में देती है। और जैसे ही वो बड़े होते हैं तो वो कहाँ माइग्रेट कर जाते हैं, फिर साफ पानी से खारे पानी में वापस चले हो जाते हैं, चले जाते हैं। तो एडल्ट हिल्सा हमेशा खारे पानी में मिलेगी, और जो बेबीज होते हैं, जो छोटी छोटी मछलियां होंगी हिल्सा की, वो कहाँ पाई जाएंगी, फ्रेश वाटर एरिया में मिली जाएंगी। जैसे जहां गंगा और सागर का मिलन होता है, कुछ लोग यहाँ वेस्ट बंगाल से भी होंगे, उनको थोड़ी बहुत जानकारी होगी, और कुछ लोग यूपी बिहार से भी अगर होंगे या फिर आ, इंडिया के किसी भी स्टेट से होंगे, तो Ganga Sagar is also a mythological place जहां लोग स्नान करने जाते हैं, क्योंकि वहां गंगा सागर से मिलती है। तो गंगा सागर से मिलती है बे ऑफ बंगाल में, तो वहां लोग अक्सर ये धार्मिक चीजों को मान के जाते हैं, और वहां पे हिल्सा सबसे ज्यादा फिशिंग की जाती है, क्योंकि वहीं पे जो बड़ी हिल्सा होती है वो अपने बच्चे को देने के लिए गंगा में आती है। गंगा फ्रेश वाटर ये रिवर है, और जो बंगाल की खाड़ी है उसमें नमकीन पानी है ना, समझ पा रहे, पूरा नमकीन पानी या खारा पानी है। और जैसे ही ये बड़े होते हैं तो ये जाके सीधे कहाँ, किसमें ब्रीड ब्रीड कर जाते हैं, वापस से मरीन वाटर में ब्रीड कर जाते हैं। तो हिल्सा मछली उसी बे ऑफ बंगाल में ज्यादातर पाई भी जाती है। अगला सवाल question number 23, isinglass is used for production of insulin. तो भैया मछलियों में ऐसा कोई भी उत्पाद नहीं है तो इंसुलिन जो कि एक हार्मोन है, जो डायबिटोजेनिक हार्मोन है, इसको बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। तो पहले तो ऑप्शन नंबर ए नहीं होगा इस सवाल का, ये तो कंफर्म है। दूसरा, इसिन ग्लास का इसिन ग्लास का इस्तेमाल मवेशियों को, सुअर या फिर मुर्गियों को खिलाने के लिए इस्तेमाल किया जाता नहीं। इसिन ग्लास का इस्तेमाल इसके लिए नहीं किया जाता, बल्कि इसिन ग्लास का इस्तेमाल विनेगर यानी सिरका, वाइन यानी तरह तरह के शराब और तरह तरह के बियर को और उनको फिल्टर और अलग अलग पहचान के लिए इस्तेमाल किया जाता है।
अलग अलग तरीके के सिरका, अलग अलग तरीके के बियर और अलग अलग तरीके के शराब को पहचानने के लिए एज वेल एज उनको अलग अलग तासीर में डेवलप करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है इसिन ग्लास का, ना कि पेंट बनाने के लिए या फिर मवेशियों को खाद्य संबंधी भोजन के रूप में देने के लिए, ना ही इंसुलिन को बनाने के लिए। सही जवाब ऑप्शन नंबर डी है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अगला सवाल question number 24, cod liver oil is rich in. Cod liver oil में भारी मात्रा में या अच्छी मात्रा में क्या मौजूद है? Vitamin B, vitamin K, vitamin A and D या vitamin C. Question number 24, give the correct answer. Dolphins are also in Ganga water, but अब मैं बात कर रहा था हिल्सा मछली की। हिल्सा कैटाड्रोमस और एनाड्रोमस, एनाड्रोमस दोनों होती है। कॉड लिवर ऑयल में ज्यादा क्या होता है? A and D, vitamin C, vitamin K या vitamin B? Cod liver oil, cod liver oil, question number 24। Be fast with your responses guys, बहुत ही आसान क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 24 कि कॉड लिवर ऑयल में ज्यादा क्या होता है? तो भाई कॉड लिवर ऑयल में विटामिन ए तो होता ही है, साथ ही साथ विटामिन डी की भी कुछ मात्रा पाई जाती है। वैसे मैं बता दूं vitamin D is not synthesized in our body. Cod liver oil में होता है डी, लेकिन वो डी जब हमारे बॉडी में जाती है तो अस-, अ, सक्रिय नहीं रह जाती। Vitamin D is generally, uh, obtained from sunlight by mammals. स्तनधारियों के द्वारा विटामिन डी सूर्य की रोशनी से ही प्राप्त होती है। वैसे इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन नंबर सी है। अगला सवाल और आखिरी सवाल आज का, stage of silkworm from which silk is obtained. Stage of silkworm from which silk is obtained is cocoon, adult, larva या एग। वह चरण रेशम की कीट का जिससे हम रेशम को प्राप्त करते हैं, वो चरण कौन सा है? कुकून का, एडल्ट का, लार्वा का या डिम्ब का? और इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर ए कुकून होगा, क्योंकि कुकून वो एक ऐसा स्टेज आता है जिसमें से अंदर के लार्वा को, जिसमें से अंदर के लार्वा को हटा के ये ऊपर का जो फाइबर होता है, इनफैक्ट इसे हम कहते हैं स्पिनरेट, स्पिनरेट, क्योंकि इसके ऊपर पूरी जो लार्वा होती है अपने मुंह से निकली हुई थूक से स्पिन करती जाती है, स्पिन करती जाती है और एक उनके गोले सा स्पिनरेट टाइप फॉर्मेशन कर लेती है। बाद में इस लार्वा के साथ ये जो ऊपर इसे हम क्या कहते हैं, कुकून कहते हैं, उसको गर्म पानी में डीगमिंग के लिए रखा जाता है।
डीगमिंग के लिए रखा जाता है। तो गर्म पानी में जैसे ही सिल्क को रखेंगे तो लार्वा तो मर भी जाएंगे और अलग भी हो जाएंगे, और सिल्क के अंदर जो लसलसापन भी है वो भी थोड़ा हट जाएगा, और रेशम के अंदर फिर एक चमक, एक शाइन, एक लस्चर सी आ जाती है। तो ये तरीका होता है कुकून से सिल्क को एक्सट्रैक्ट करने का। उस तरीके को हम कहते हैं डी, डीगमिंग ऑफ सिल्क, ठीक है ना। और स्पिनरेट का फॉर्मेशन करता है वो लार्वा। तो सही जवाब ऑप्शन नंबर ए है, कुकून वो स्तर है जिस स्तर या चरण से हम रेशम को प्राप्त करते हैं। तो these were the 25 questions मैं लेके आया था आप सभी के सामने। सवाल और भी मैं करवाता, लेकिन समय आज काफी ज्यादा हो चला है। आपके जितेंद्र शर्मा सर भी अभी वेट कर रहे होंगे। तो आज के इन दिए ऐसे ही एक्सप्लेनेशन को हम अब आगे भी कंटिन्यू रखेंगे, लेकिन थोड़ी स्पीड बढ़ाते हुए, है ना। सवाल के जवाब को जितना जल्दी दोगे उतने जल्दी हम एक्सप्लेनेशन की ओर बढ़ेंगे, और अगली बार से हम टाइमर के साथ काम करेंगे। We will be sitting and solving our questions with the help of a timer of only 15 seconds. 15 second में एक सवाल और मैक्सिमम उसका एक्सप्लेनेशन और 15 सेकंड्स, 30 सेकंड में एक सवाल करके आगे बढ़ते हैं। मतलब ब्रेक लेंगे 30 सेकंड का और 30 सेकंड में एक्सप्लेनेशन प्लस आपका आंसर हो जाना चाहिए। एक सवाल पे एक मिनट। अगर एक सवाल पे हमने एक मिनट दिया और टोटली कंप्लीट कर लिया तो आप समझ सकते हो 60 मिनट में 50 सवाल रोजाना हम कर सकते हैं। इसी कैपेसिटी और ओपेसिटी के साथ हमें काम करना है कि समय के साथ दिन के बढ़ते अप्रैल महीने में हमारा स्कोर एटलीस्ट 50 में 40 प्लस आ जाए अप्रैल खत्म होते होते। मिनिमम कोशिश है ये। टारगेट क्या होगा? 45 प्लस 50 में। इसी के साथ, इसी जुनून, इसी जज्बे के साथ मैं Amit Singh, faculty of science, अब आप सबसे विदा लेता हूं। फिर मुलाकात होगी सोमवार सुबह 9 बजे सीएचएसएल के लिए, दोपहर 12 बजे टीचिंग एग्जामिनेशन यानी टीचर्स अड्डा पे यूपी टेट एग्जामिनेशन 2021 के लिए, और शाम 9 बजे वापस से all India Adda test series number 3 के लिए जुड़ेंगे। तब तक आप अपना ख्याल रखें। जय हिंद, जय भारत।